नमस्कार, Bharat Tv में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। हमारे साथ में आम आदमी पार्टी से झिलमिल वार्ड के अध्यक्ष अवधेश कुमार चौबे जी हैं। इस समय पर आप देखें किसानों की स्थिति, दिल्ली की स्थिति बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है। दिल्ली में अभी एक साल हुआ नहीं, पहले पूर्वी दिल्ली में हमले हुए, दंगे हुए और फिर से इस तरह के उपद्रव मचाए गए कि जिसके लिए हम लोग वाकई में शर्मिंदा हैं कि 26 जनवरी जैसे दिन जिसे हम अपना गौरव मानते हैं, अपना सबसे बड़ा त्यौहार मानते हैं, चाहे वो 15 अगस्त हो या 26 जनवरी, और उस दिन इस तरीके से होना वाकई में बहुत ज़्यादा निंदनीय है। आइए अवधेश जी से बात करें करते हैं। सर, क्या था ये सब, क्या लगता है, कैसा उपद्रव, कैसी नाराज़गी दिल्ली में?
देखिए, जैसा कि 26 जनवरी वाले दिन हुआ, उसकी जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। हम सब देशवासी मिलकर के एक गणतंत्र दिवस मनाते हैं और गणतंत्र दिवस वाले दिन इस तरह की अराजकता, इस तरह के काम, ये जितनी निंदा की जाए उतना कम है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किसान जो है ना, शांतिप्रिय तरीके से अपना प्रदर्शन कर रहे थे और शांतिप्रिय तरीके से अपनी, लेकिन जैसा कि बिल्कुल सामने और सबको नज़र आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के लोग जो पंजाब से थे, जिन्होंने ट्रैक्टर को गलत दिशा में लेके गए वो लोग और रूल तोड़ा और लाल किले के अंदर जो अराजकता हुई, लाल के अंदर झंडा फहराया, तिरंगे का अपमान फहराया किया, वो कौन लोग हैं?
जी। तिरंगे का अपमान किया गया। जी।
जग जाहिर है, चारों तरफ उसकी जो है ना फोटोएँ चल रही हैं। माननीय मोदी जी के साथ उसकी फ़ोटो है, हमारे भारतीय जनता पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं, सांसद हैं, उनके साथ उसकी फ़ोटो है दीप सिद्धू की।
जी।
तो उसने खुद, कैसे हमने खुद देखा। और अभी मैं टिकैत किसानों का भाषण सुन रहा था कि एक घंटे तक उपद्रव चलता रहा और कोई नहीं वहाँ पे, मतलब किसान कह रहा उसे गोली क्यों नहीं मारी?
जी। जबकि 26 जी।
जिस आदमी ने जिस आदमी ने झंडा को अपमान किया झंडे का, उसे गोली क्यों नहीं मारी? देखिए, मैं बिल्कुल इस बात को बर्दाश्त नहीं करता कि उसे गोली तत्काल मारना चाहिए थी।
सर, 26 जनवरी रेड अलर्ट पे होता है पूरा दिल्ली, हाई अलर्ट पे होता है।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। और उसके बावजूद उसके बावजूद मतलब इंडिया गेट इंडिया गेट कितनी दूर है वहाँ से, और उसके बावजूद जो है वहाँ तक चले गए।
कैसे इतना घुसते चले गए? आईटीओ आ गए। जी।
खैर, ये आंतरिक सुरक्षा एक बड़ी जिम्मेदाराना बात है। मैं अपने जवानों के लिए इस तरह की बात नहीं कहना चाहता हूँ, लेकिन उनको ऑर्डर नहीं मिले होंगे, इसी वजह से उनकी परेशानी हुई किस तरीके से जवानों के साथ में बदसलूकी हुई है।
जी।
मैं इसकी बहुत निंदा करता हूँ, लेकिन ये जग जाहिर हो चुका है कि ये किसान नहीं थे, ये किसान नहीं थे।
किसान नहीं थे।
किसान शांति तरीके से जो है धरना दे रहे थे और डाइवर्ट करने की एक कोशिश थी जो कि आपके सामने है।
ये आंदोलन को लगभग डाइवर्ट करने के लिए जी। सर, कुछ आंदोलन जो है, कुछ जगह पर किसानों ने मूव कर दिया है, वो घर के लिए निकल चुके हैं। हाँ, अभी राकेश टिकैत जी लगातार बैठे हैं, चाहे वो कल थोड़े भावुक भी हो गए और उन्हें लगा कि मैंने वोट दिया, तमाम चीज़ें उन्होंने डिस्कस की और रोए। क्या लगता है वाकई में किसान इस टाइम कितना परेशान है?
देखिए, मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से ये निवेदन करना चाहता हूँ अपने आप से कि इतनी ज़्यादा इस तरह की सरकार की वो कि मैं इसको कानून को नहीं बदलूँगा।
सर, धाराएं लगा दी गई हैं अभी।
देखिए, वो एक अलग बात है, जो लोग आ, आ, कानून कंट्रोल करने की बात है, लेकिन किसान जो है सड़कों पर है और ये समझ लेना चाहिए आपको कि यदि ये मांग पूरी नहीं हुई किसानों की तो निश्चित तौर पर जो है इसका अंजाम बुरा होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए।
जी। जी। अवधेश जी, झिलमिल वार्ड की बात करें, चारों तरफ कूड़ा है और सिर्फ झिलमिल में नहीं, पूरी दिल्ली में कूड़ा दिखाई दे रहा है, सफाई नहीं हो रही क्योंकि वेतन के लिए बार बार हड़ताल।
देखिए, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि भारतीय जनता पार्टी शासित एमसीडी जो कि पूरे तरीके से भ्रष्ट है, एक और नया उदाहरण अभी सामने आया भ्रष्टता का कि 25 लाख रुपए एमसीडी के पार्षद को मिलते थे।
जी जी। जी।
उन्होंने अपने यहाँ पास किया कि एक करोड़ या डेढ़ करोड़ रुपए उन्होंने पास किया, मैं बाहर था जिनमें। तो ये एक क्लियर उदाहरण है। मैं आपको पुनः इस बात को कहना चाहता हूँ कि एमसीडी के जो कर्मचारी हैं, जो हमारे डॉक्टर्स हैं, जो हमारे शिक्षक हैं, वो बहुत अच्छे हैं, कोई कमी नहीं उन लोगों में, सिर्फ उनसे काम लेने की बात है।
जी।
जब आप तनख्वाह ही नहीं देंगे तो काम क्या करेंगे वो? ये बताइए आप, आपको तनख्वाह मिले नहीं, उनको बोनस फंड कुछ नहीं मिला, तो मतलब कर्मचारी परेशान है। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, हमारे जो क्षेत्र के कर्मचारी हैं, मैं कर्मचारियों को बात कहना चाहता हूँ, कर्मचारी इतने अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं कि किसी की सिफारिश की ज़रूरत नहीं है उनके काम के लिए कहने के लिए, वो बेचारे काम करते हैं।
जी।
लेकिन ये जो भारतीय जनता पार्टी की दमनकारी नीति है, जिसमें तनख्वाह नहीं देना, किसी के उसके बेचारे के यहाँ काम चलना है, घर में दस काम है, शादी है, ब्याह है, उसके पास में तनख्वाह, घर में खाने को नहीं है, वो क्या काम करेगा? मैं अभी हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्पेशल ऑर्डर पास किया कि ये जो इन्होंने बजट बढ़ाया है इसको रद्द किया जाए तत्काल। और भारतीय जनता पार्टी जो है ये दमनकारी नीति छोड़े, इनकी तनख्वाह दे। चाहे माननीय मनोज तिवारी जी ने स्पष्ट शब्दों में जब इलेक्शन लड़ा था कहा था कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट से फंड लेके आएंगे, क्यों नहीं लाती हैं वो फंड?
जी।
देखिए, मनीष सिसोदिया जी ने भी उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि हम लोग सब अपने फंड रोक रहे हैं, मतलब विकास के कामों को हम लोग रोक रहे हैं। बहुत से विकास के काम जो जरूरी हैं वो तो कर रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे हैं जो नए डेवलपमेंट है उसको हम रोक रहे हैं। हमने अपने माननीय विधायकों के फंड जो है रोके हैं हमारे, जैसा कि अभी आपने सुना भी होगा।
जी जी।
तो एक तरफ तो हम लोग उल्टे फंड रोक रहे हैं, दूसरी तरफ आप जो है पच्चीस लाख से एक करोड़ सवा डेढ़ करोड़ करने जा रहे हैं।
सर, अभी हाल ही में जल बोर्ड पर सवाल उठाए गए, छब्बीस हज़ार करोड़, क्या है ये जो घोटाले का जवाब बार बार इस तरफ से भी आरोप लगते हैं और उस तरफ से भी आरोप लगते हैं, क्या कहेंगे जल बोर्ड में घोटाला सीएजी की रिपोर्ट के अनुसार?
देखिए, दिल्ली सरकार एक ईमानदार सरकार है और ईमानदार सरकार होने का नतीजा है कि हम दिल्ली की जनता को लाइट फ्री दे रहे हैं, पानी फ्री दे रहे हैं, बसों में किराया फ्री कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये फ्री नहीं है, ये जनता का पैसा है, जनता का पैसा है। पहले सरकारें जो है लॉस में होती थी और आज दिल्ली सरकार हमारी प्रॉफिट में रहती है।
जी।
तो अब बताइए कहाँ पे हम लॉस में हैं। दूसरी चीज़, ये जो नए नए छुटभैया नेता जो इंटरव्यू देते हैं कि ये घोटाला वो घोटाला ये घोटाला वो घोटाला, जाके देखे काम क्या हो रहा है, जगह जगह देखे किस तरीके से काम कर रही है सरकार।
झिलमिल में मैंने देखा निर्माण के कार्य चल रहे हैं विधायक जी द्वारा लगातार, मैंने बोर्ड कई जगह झिलमिल वार्ड में देखे हैं, क्या है ये निर्माण कार्य?
हम लोग तो बोर्ड भी नहीं लगाते हैं, हम लोगों में तो बहुत कमी है, हम लोग तो काम करने में विश्वास रखते हैं।
जी।
मैं मैं पांच जगह उद्घाटन करके आया हूं, आप एक बोर्ड बता दीजिए कहीं पे हमारा।
जी।
हाँ, क्योंकि काम ही दिल्ली सरकार कर रही है, दुनिया को पता है इस बारे में। एमसीडी कोई काम कर रही है? एमसीडी एक नाली का ना, नाली जिसमें कूड़ा पड़ा हुआ है वो साफ नहीं कर पा रही है, तो एमसीडी क्या काम करेगी? खोखली कर दी है भारतीय भारतीय जनता पार्टी ने एमसीडी को।
झिलमिल वार्ड पर गोयल जी ने क्या क्या कार्य आपके हिसाब से कर दिए जो जनता खुश है?
देखिए, गोयल साहब ने तो ऐसा माननीय श्री रामनिवास गोयल जैसा एक ऐसा नेता जो विकास पुरुष के रूप में जाना जाता है, जिनके बारे में मतलब सबसे पहले उन्होंने शमशान घाट के लिए फंड रिलीज कराया कि जाओ शमशान घाट पे काम करो।
जी।
उसके बाद जो है पानी की समस्या थी तो बारह इंची की पाइपलाइन जो है सर्कुलर रोड पे डलवाई, गली गली सीवर का काम कर रहे हैं। अब ये सम, ये समझिए आप, इस समय फंड नहीं है, लेकिन जो हम लोगों ने काम किए और उनमें से कुछ राशि बची, उस राशि में से गली गली आज भी आप चले जाएं चारों तरफ तो सीवर का काम, सीवर की नई लाइन खराब हो चुकी है, सीवर की लाइन पुरानी, सीवर की लाइनें डल रही हैं, पानी की लाइन डल रही हैं चारों तरफ।
जी। निर्माण कार्य। जी जी।
किसी जगह चले जाएं आप, हर गली में आज की तारीख में। अभी तो चुनाव नहीं है ना, चुनाव तो एक साल बाद, सवा साल बाद है।
जी जी।
हम लोग चुनाव से कोई मतलब नहीं होता है, हमें काम से मतलब होता है।
क्या लगता है गोयल जी के जो काम हैं उसी के दम पर झिलमिल वार्ड वापसी करेगा, जीतेगा झिलमिल वार्ड निगम में?
देखिए, सबसे पहले तो माननीय केजरीवाल जी के नेतृत्व में एक ईमानदार सरकार होने का सबको विश्वास है कि केजरीवाल जी ईमानदार हैं और इसीलिए क्षेत्र में पूरे में काम हो रहा। दूसरी चीज़, एक और बड़ी बात कि आदरणीय रामनिवास गोयल जी जो कि एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जो एक एक जगह पे, हर जगह पे काम करने की कोशिश करते हैं। आओ हमारे पास में कोई भी काम है और हम मिलकर के आगे काम करेंगे। तो गोयल साहब जो है का नेतृत्व ही जीतेगा, गोयल साहब की कार्यशैली ही जीतेगी।
जी।
यहाँ पर हम लोग कुछ नहीं है, सिर्फ गोयल साहब का जो काम है उन्हीं की वजह से हम सब जीतेंगे।
यानी कि अवधेश जी का कहना है, अवधेश कुमार चौबे जी ने साफ तौर पर कहा कि काम हमें जिताएगा, क्योंकि काम और ईमानदारी लोग पसंद कर रहे हैं, इसीलिए बार बार आम आदमी पार्टी इस तरीके से प्रदर्शन करती है और सामने आती है। और निश्चित तौर पर जब निगम चुनाव में वोट दी जाएंगी तभी हमारा आम आदमी, जो वाकई में आम आदमी है, वो बताएगा कि वाक दिल्ली किसके हाथों में हमें एमसीडी का सौंपना होगा।